इसको सेटअप किया मैंने अभी। श्रीमद् bhagavad geeta यथारूप। और इसमें खासियत क्या है?
घर पे एकदम कोजी कोजी सा लग रहा है, वीकेंड है।
Hello everyone, welcome back to ShreeshAkankshaVlogs। तो आज है नया दिन और नई शुरुआत। तो आज की तारीख है बाईस, ट्वेंटी सेकेंड फरवरी। नहीं, आज 22 जनवरी है भाई, एक महीना आगे चला गया मैं, कोई बात नहीं। आज है ट्वेंटी सेकेंड जनवरी। और एक और अच्छी बात है कि आज हमारे फ्रेंड्स नॉय रोहन हैं, तो उनकी शादी आज हो गई है इंडिया में, ट्वेंटी सेकेंड ऑलरेडी हो चुकी है, तो कॉन्ग्रेचुलेशन। हम लोग तो खैर यहाँ पे हैं, हम तो जा नहीं पाए, बट एक और दोस्त की शादी हो गई है। जो भी कहो भाई, लाजवाब चाय तो बनी जाती है मेरी। और धूप थोड़ा सेक लेते हैं, बाहर स्नो दिख रही होगी, कल शाम को काफ़ी स्नो हुई है। तो सूर्य देवता जी को भी नमस्कार हमारा।
तो गाइस सुबह के 11 बज रहे हैं एंड हम लोग का नाश्ता हो चुका है। एंड बाहर का वेदर, मतलब इतनी अच्छी धूप है, घर में बैठ के इतनी अच्छी लग रही है, बाहर जाने की इच्छा नहीं हो रही कहीं, क्योंकि बाहर जाएँगे फिर वापस सब कुछ विंटर के कपड़े पहनने पड़ेंगे। तो घर पे एकदम कोजी कोजी सा लग रहा है, वीकेंड है तो हम बैठ के टीवी देख रहे हैं। एंड या आप देख सकते हैं कितनी मस्त धूप आ रही है इधर भी।
तो शाम का समय हो गया है अभी, हाँ, सूरज देवता ढल ही रहे हैं, मतलब अभी ज़्यादा टाइम हुआ नहीं, अभी पौने पाँच ही हो रहा है, बट अब जल्दी अंधेरा हो जाएगा। और अगर आपको याद हो, हम लोग बचपन में, आप सब लोग ही क्लास फोर्थ फिफ्थ तक हम लोग moral science की किताबें वगैरह पढ़ते थे, बट एक टाइम के बाद वो सब ख़त्म ही हो गया। मतलब अब तो वो बुक्स कोई पढ़ता नहीं फिफ्थ सिक्स्थ के बाद, सिर्फ सिर्फ साइंस मैथ्स इसी में रहेगा। और हम लोग भूल भी गए कि क्या स्टोरीज पढ़ी थी हमने और उससे क्या-क्या सीखा था। तो धीरे-धीरे वो भूल जाता है। तो हमने सोचा कि इस साल कुछ नए साल में कुछ अच्छा रेजोल्यूशन वगैरह लेते हैं, कुछ ट्राई करते हैं कि कुछ बुक्स पढ़ना शुरू करें, थोड़ा ही सही, थोड़ी अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ें, जैसे motivational हो गया या मॉरल से रिलेटेड हो गई या स्पिरिचुअल हो गया, तो वो सब बुक्स पढ़ें। तो ऐसा हमने सोचा है। और हमारी पहली बुक आ भी गई है। और और जैसे जैसे हम पढ़ते जाएँगे, हमें कुछ भी ऐसे लगेगा किसी दिन तो हम वो चीज़ आप लोग के साथ भी शेयर करें कि हमने क्या सीखा और हमने क्या पढ़ा, स्पेशली श्रीमद् bhagavad geeta से, क्योंकि इसमें बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, बहुत अच्छे अच्छे वर्स हैं, तो हम भी समझेंगे और साथ में आप लोग को भी अपनी जर्नी में लेते चलेंगे। तो पहले अनबॉक्स करते हैं। तो सबसे पहले श्रीमद् bhagavad geeta को ओपन करते हैं। ये जो हमारी पहली बुक और शुभ शुरुआत इससे ही है। तो जय श्री कृष्ण। ये है श्रीमद् bhagavad geeta यथारूप। और इसमें खासियत क्या है इसमें कि
अरे वाह,
फोटोज़ वगैरह भी हैं, प्लस
भावार्थ लिखा है।
कोई भी, अ, श्लोक जो लिखा हुआ है उसके हर वर्ड की मीनिंग भी है। श्लोक के हर वर्ड की मीनिंग है कि उसका मतलब क्या है। फिर उसको हिंदी में कन्वर्ट किया है इन्होंने। फिर उसके बाद एक पैराग्राफ उसका तात्पर्य है कि हमें उससे क्या समझ में आया, क्या सीखने को मिलता है। तो इसमें चार चीज़ें हैं, हर श्लोक के ऊपर चार चीज़ें हैं। तो ये है
वो
अमेजन किंडल,
ओ,
तो पूरी बुक जैसी फील आती है इसमें पढ़ने में। और बुक्स पढ़ सकते हैं, इसमें ऑडियो बुक्स भी सुन सकते हैं। तो ये ओपन करते हैं,
इसका जो स्क्रीन है वो पेज जैसा ही है,
पेज जैसा ही है,
ये ना
लाइट वेट है और आंखों पे स्ट्रेन भी नहीं आएगा, बुक जैसी फील भी आएगी।
थोड़ा बुक जैसा ही है।
और अभी वीकेंड है तो बहुत सी चीज़ें घर में ख़त्म हो गई हैं खाने पीने की, और मुझे फ्यूल अप भी करना था कार को, जो कि नॉर्मली मैं कॉस्टको से करता हूँ। तो अभी कॉस्टको जाते हैं जल्दी से और फ्यूल भी भरवा लेंगे और थोड़ी बहुत शॉपिंग भी करके फिर जल्दी से घर भाग के आता हूँ, क्योंकि अब चाय का समय हो गया है। और साथ में आपको भी दिखा देंगे थोड़ा जो जो मैं देखूँगा। चलिए।
इंडियन रेस्टोरेंट भी है इधर पास में ही, तो हम इसके पीछे जाने वाले हैं। तो मुझे कॉस्टको जाना था, लेकिन आ, मुझे मेरा मेंबरशिप कार्ड मिल ही नहीं रहा है, क्योंकि कॉस्टको में घुसने के लिए मेंबरशिप कार्ड लगता है। तो वो ढूंढूंगा और पता चला कि अभी ऑलरेडी लेट हो चुका है, बंद हो चुकी है, तो वो प्लान तो चेंज किया मैंने। अब मैं कल सुबह जाऊंगा, बट अभी शाम को रेडी हो ही गया था तो सोच रहा था तो इंडियन ग्रॉसरी स्टोर वाला काम कर लेते हैं। तो अभी हम लोग इंडियन ग्रॉसरी स्टोर आए हैं, कोणार्क ग्रॉसर्स। तो यहाँ से सामान लेता हूँ, जो भी मसाले वगैरह या जो भी इंडियन सब्जी मिलती है, फिर घर जाते हैं। ये सब्जियों का सेक्शन है, लेते हैं और जल्दी से चलते हैं। थोड़ा सा सामान ले लिया है तो अभी घर चलते हैं, अंधेरा भी हो गया है, घर चल के चाय पीते हैं। हाँ, शाम हो गई है, अंधेरा हो गया है, घर चलते हैं। आज इतनी ज़्यादा ठंड है नहीं, मतलब तीन चार डिग्री है। और आज मैंने टोपी भी नहीं लगाई है, कोई बात नहीं, इतनी ठंड है नहीं। दूसरा, थोड़ा बॉडी को ट्रेन भी करना ज़रूरी है, जब पता है कि इतने ठंडे मौसम में रहना है तो थोड़ा अडेप्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। तो चलता है कभी-कभी, थोड़ी आदत हो जाएगी ठंडी सहने की। तो घूम फिर के मैं आ गया था, थोड़ा सामान वगैरह भी ले लिया और जल्दी ही घर आ गया। बाकी कल जाऊंगा कॉस्को वगैरह। तो बस यही था, आए खाना पीना किया और जो मैंने किंडल लिया था उसको थोड़ा सेटअप किया, तो वो आपको दिखाता हूँ अभी। ये देखिए, ये इसको सेटअप किया मैंने अभी। इसमें से कुछ ही बुक्स मैंने डाली हैं अभी, जैसे ये वाली खोलता हूँ, विवेकानंद जी की आत्मकथा। तो इंडेक्स, बस इसको ऐसे करते जाइए, नेक्स्ट नेक्स्ट पेज जाता रहता है। ये बहुत इजी है पढ़ना इसे, बुक की तरह, आँख पे स्ट्रेस भी नहीं आता। और ब्राइटनेस कम ज़्यादा येलो या वाइट करना हो इधर से हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक हम लोग थोड़ा सोने के पहले पढ़ लेते हैं। आई होप आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। तो इसी बात पे एक लाइक, कमेंट, शेयर और SCBRIBE हो जाए। Till then bye bye.